अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आप लोगों के Birds भी जो हैं वो खैर आफ़ियत से होंगे। आज की वीडियो जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो टॉपिक है कि हमने Birds का DNA का सैंपल जो है वो कैसे कलेक्ट करना है। मैं अपने सारे व्यूअर्स को सजेस्ट करता हूँ कि जब भी Lovebirds का पेयर ख़रीदें तो हमेशा DNA के साथ लें और जब किसी को सेल भी करें अपने घर के ब्रीड या घर के पट्ठे तो वो DNA के साथ ही करें। इससे लेने वाले का भी फ़ायदा है और आप जो सेल कर रहे हैं आपका भी जो है वो ऑथेंटिसिटी बढ़ जाती है अगले को, मतलब विद प्रॉपर कॉन्फिडेंस होता है कि जिससे मैं बर्ड ले रहा हूँ वो मुझे कंफर्म जो है वो पेयर दे रहा है। तो बहुत सारे मेरे व्यूअर्स हैं जो ये पूछते थे कि DNA किस तरह कलेक्ट करना है, क्या इसका तरीका है। तरीके तो इसके दो हैं, ब्लड से भी सैंपल कलेक्ट होता है, फ़ेदर से भी होता है। मैं पर्सनली जो यूज़ करता हूँ वो फ़ेदर कलेक्शन यूज़ करता हूँ, वो मेरे लिए ईजी होती है और मैं अपने घर में ही जो है वो सैम्पल्स कलेक्ट करके लैब जो है वो भिजवा देता हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो है वो बताऊंगा कि किस तरह आपने Birds को पकड़ना है, किस तरह सैंपल कलेक्ट करना है और उसके बाद सैंपल बैग को किस तरह प्रॉपर डिटेल फिल करके जो है वो लैब भिजवानी है। तो इसमें जो एक इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जिस बर्ड का आपने DNA करवाना है वो कम अज़ कम सिक्सटी डेज़ का होना चाहिए, टू मंथ्स का जो है वो बर्ड होना चाहिए। उससे छोटे चिक का अगर आप फ़ेदर प्लग करेंगे या खींचेंगे तो उसमें से ब्लड निकल आएगा और वो आपका सैंपल जो है वो ज़ाया हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो जब तक बच्चे प्रॉपर सेल्फ ना हो जाएं, सिक्सटी डेज़ के ना हो जाएं, आपने जो है उनके फीदर्स के जो है वो प्लक नहीं करने, वो नहीं खींचने, ठीक है। ये तो होगी पहली टिप। दूसरी टिप ये है कि जब आप लोगों ने DNA के कलेक्शन के लिए पर खींच लेने हैं तो उसकी जो आगे टिप होती है उसको आपने हाथ से टच नहीं करना। आए अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह जो है वो कलेक्ट करते हैं। ये बर्ड है मेरे हाथ में, पार ब्लू यूनो स्प्लिट। <clears throat> ये मैंने जो है इसका पर इस तरह पकड़ा, आराम से आपने पर पकड़ लेना है इस तरह, और ये जो नीचे से पर है वो आपने इस तरह खींच लेना है। और ये सैंपल का बैग है, इसमें मैंने पर जो है वो रख दिया है। एक आपने इस तरह आराम से पर जो है कलेक्ट कर लेना है, हाथ बिल्कुल नहीं लगाना आगे से टिप को। ये मैंने दूसरा पर खींच लिया, ये देखें पर मैंने पकड़ा हुआ है, आगे से हाथ को टच नहीं कर रहा, सैंपल बैग ओपन है, उसके अंदर मैं सिंपल जो है वो रख रहा हूँ। दो जो हैं आप राइट वाले फ़ेदर से खींच लें और एक आधा जो है वो आप लेफ़्ट वाले से प्लग कर लें। तो ये अब मैं लेफ़्ट वाले से प्लग करूँ, या आप देखें पर के नीचे वाले जो पर होते हैं बड़े वाले वो मैं खींच रहा हूँ, बिल्कुल छोटे भी नहीं और बिल्कुल बड़े वाले पर भी जो है वो नहीं खींचने। टेल से भी जो है वो आप फ़ेदर जो है वो प्लग कर सकते हैं। तो ये अब बर्ड आप लोगों के सामने है, कोई इसमें मसला नहीं है। दूसरे बर्ड का अब आपको करके दिखा देता हूँ। ये अब एक क्रीमिनो का बर्ड है, इसके अब सैंपल जो है वो कलेक्ट कर लेते हैं। इजीली आपने बर्ड को इस तरह पकड़ लेना है आराम से, ठीक है। उसके बाद आपने उसका इस तरह पर पकड़ लेना है और इस तरह उंगलियों की मदद से जो है पर को प्रॉपर पकड़ लेना है, ताकि जब पर प्लक करें तो बर्ड को पेन जो है वो ना हो। अब ये देखें नीचे से जो बड़े पर हैं उनमें से एक मैंने खींच, ऊपर वाले जो फ्लाइंग के फ़ेदर्स हैं बड़े, ये नहीं खींचने, ये नीचे वाले जो पर हैं इसमें से आप जो है वो नीचे से चौथा या पांचवा पर जो है वो खींच लें। तो अब ये देखें, एक टाइम पे एक ही पर खींचना है ताकि बर्ड को कम से कम पेन हो, ठीक है। ये मैंने खींचे हैं, दो पर आ गए हैं, तो चलें कुछ नहीं होता, अब हम इन दोनों को यूज़ कर लेते हैं। और ये देखें, बग़ैर आगे से उसकी टिप को टच किए मैंने सैंपल बैग में जो है वो पर रख लिया है। इसलिए सैंपल बैग को जो है पहले से ओपन कर लिया करें ताकि उस टाइम पे मसला ना हो। अब ये मैंने दूसरी तरफ से पर खींच लिया और ये मैंने जो है एक पर प्लग कर लिया। कोई मुश्किल तरीका नहीं है, बहुत ईजी है, आराम से आप इस तरह कर सकते हैं। अब मैं आपको एक टेल से भी जो है इसका दिखा देता हूँ कि टेल भी जो है वो किस तरह आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसकी टेल आपने इस तरह जो है आराम से ओपन कर लेनी है और उसमें से सिर्फ आपने एक पर खींच लेना है। परों से और टेल से डिफरेंट हम सैंपल्स इसलिए लेते हैं ताकि लैब वाले जो है वो प्रॉपर तसल्ली कर लें और उनको प्रॉपर जब तक कॉन्फिडेंस ना हो जाए कि मेल है कि फ़ीमेल है वो जो है रिज़ल्ट शेयर नहीं करते। ईज़िली टेल से भी पर आ गया है, इसको भी जो है हम सैंपल बैग में रख लेते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इन्फॉर्मेशन जो है वो इस पर क्या आपने फिल इन करनी है, ठीक है। तो ये अब मैं दोनों जो बैग्स हैं इनकी आपको इन्फॉर्मेशन फिल करता हूँ। स्टार्ट में आपने जो है बर्ड का नाम लिखना है, नाम का मतलब म्यूटेशन लिखनी है। साथ में आपने जिस बर्ड का भी डीएनए करवाना है उस बर्ड को रिंग ज़रूर डाला होना चाहिए, क्योंकि रिंग की मदद से आपको पता चलेगा कि कौन से बर्ड का डीएनए हुआ है, ठीक है। तो चलें अब सबसे पहले हम फिल कर लेते हैं। बर्ड का जो नाम था वो था क्रीमिनो। बर्ड नेम का मतलब बर्ड की म्यूटेशन क्या है। तो मैंने अभी दो Birds आपके सामने किए हैं। सबसे पहले क्रीमिनो का फिल कर लेते हैं। ये मैंने क्रीमिनो जो है इसके ऊपर लिख लिया, क्रीमिनो बर्ड था। रिंग नंबर, बर्ड को जो रिंग था ऑब्वियसली मेरे शेड में और भी क्रीमिनोज हैं तो मुझे पता होना चाहिए मैं किसका सैंपल भिजवा रहा हूँ। ऑनर नेम जो आप भिजवा रहे हैं आपका अपना नाम, क्योंकि जो रिपोर्ट आएगी वो आपके नाम से आएगी, तो मैं इस पर Aamyr Khattak जो है वो लिख लेता हूँ। मोबाइल नंबर इसलिए मेंशन करना है कि लैब वाले जो हैं एक तो डीएनए का सर्टिफिकेट भी देते हैं, लेकिन मैं काफ़ी ज़्यादा Birds का डीएनए करवाता हूँ तो वो मैं इतना मेरे लिए ईजी नहीं होता उनसे सर्टिफिकेट कलेक्ट करना, तो वो मोबाइल पे व्हाट्सएप पे मेरे साथ जो है वो शेयर कर लेते हैं। मैं जो है AVIAN LABORTARIES से करवाता हूँ डीएनए। ये वीडियो में आपको नज़र आ रहा होगा, मैं पैकेट भी उनका यूज़ कर रहा हूँ। तो अभी तक मेरा इनके साथ जितना भी एक्सपीरियंस रहा है वो बहुत अच्छा रहा है और मैंने इनके अलावा और अभी तक कोई लैब यूज़ नहीं की और अभी तक अल्लाह का शुक्र है एक भी जो है वो डीएनए ख़राब नहीं आया। इनकी जो ब्रांच है लिंक रोड वाली, मैं उधर से ही अपना डीएनए करवाता हूँ। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है इनका मोबाइल नंबर और इनका एड्रेस जो है वो भी मेंशन कर दूँगा, तो आप लोग वहाँ से जो है ईज़िली इनसे राब्ता कर सकते हैं, इनसे व्हाट्सएप पे आप राब्ता कर सकते हैं और अपने Birds के सैंपल जो है वो भिजवा सकते हैं। जिन भाइयों को जाने का मसला जिन भाइयों को जाने का मसला होता है तो वो इनका बंदा जो है वो घर भी बुला सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बता दिया बहुत इजी तरीका है सैंपल कलेक्ट करने का। और दूसरा ये कि अगर आप ख़ुद नहीं जा सकते तो आप टीसीएस के थ्रू भी जो है इनको सैंपल्स भिजवा सकते हैं। बाकी मोबाइल नंबर इनका मेंशन है डिस्क्रिप्शन में, तो आप इनसे ख़ुद फ़ोन पे राब्ता करके रेट्स वगैरह भी इनसे पूछ सकते हैं।
और कोई और भी अगर आपने इन्फॉर्मेशन लेनी हो कि जी ख़ुद इनका बंदा आके सैंपल कलेक्ट कर ले, वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो ये व्यूअर्स उनके लिए भी है जो आउट स्टेशन रहते हैं, जो कहते हैं हमारे शहर में DNA नहीं अवेलेबल, तो आप इजीली जो है वो सैंपल्स कलेक्ट कर सकते हैं। और ये जो सैंपल के बैग्स हैं जो मैंने आपको दिखाए हैं, जो मैं फिल कर रहा हूँ, वो भी आपको इनसे जो है मिल जाएंगे। तो आप फ़ोन करके इनसे सैंपल के बैग्स मंगवा लें टीसीएस, और आप अपने सैंपल जो हैं वो इनको भिजवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आप लोगों ने जो है काफ़ी कुछ सीखा होगा और आज के बाद आप लोगों को ये इशू नहीं आएगा कि DNA किस तरह करवाना है।
फ्रेंड्स उम्मीद
दोबारा बताता चलूँ, DNA से सिर्फ आपको Birds का जेंडर कंफर्म होगा, बर्ड मेल है कि फ़ीमेल, इसके अलावा कुछ भी आपको नहीं पता चलेगा। ओके जी फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।